साथियों नमस्कार, pharmacy लीडर यूट्यूब चैनल पे मैं आपका दोस्त एंड होंड doctor एल एस आर्य बहुत ही स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। आज हम जिस प्रोडक्ट का मेडिसिन का रिव्यू करेंगे उसका नाम है लवण भास्कर। ये एक आयुर्वेदिक प्रॉपर्टी है जो डाबर कंपनी द्वारा निर्मित है। तो ये मेनली जो है डाबर का एक प्रोडक्ट है और ये एक सैचेट है। जो ये सैचेट है तीन ग्राम का सैचेट है। ये जो सैचेट है इसके बारे में हम बात करेंगे। तो इसके कंपोजिशन के बारे में सबसे पहले नज़र डालते हैं। ये जो कंपोजिशन है, जो इसके सैचेट हैं, ये हमने बताया आपको, ये डाबर कंपनी बनाती है और ये आयुर्वेदिक प्रॉपर्टी है। तो तीन ग्राम में जो है each three gram prepared from powder of the following. तो इसके अंदर समुद्र लवाना nine seven five point five two M G पाया जाता है। सोवर चला लवाना six zero nine point seven zero M G विदा लवाना पाया जाता है। सैंधवा लवाना इसके अंदर पाया जाता है। और धनिया का कोरिएंडर सैटाइवम, पीपली पीपर लोंगम, पीपली मूला, पीपर लोंगम आरटी और कृष्णा जीराका, जो कृष्णा जीराका होता है उसको कैरम कैरबी एफ आर, वाकपत्रा, सिनेमोमियम तमाला लीप, नागा केसारा, मेसुआ फर्मिनिया स्टेमिन, टेल तलीसा, एबिस वेबियाना, आंवला बेतासा, गार्सिनिया रेडनकुलाटा। ईच जो है two four three three point eight eight M G इसमें पाया जाता है। मैरिचा, पीपर नाइग्रम, श्वेता जीरका, क्यूमिनम साइमिनम इसके अंदर पाया जाता है। सुंठी, zingiber officinale, each one two one point nine four M G. दादीमा, पुनिका ग्रेन ग्रेनेटम D R S D four eight seven point eight zero M G इसके अंदर पाया जाता है। वाक सिनामोमियम जेलेनिकम जेलिक जेलेनिकम स्थूलेला अमोमम स्यूबुलेटम ईच sixty point nine nine seven M G पाया जाता है। अब जैसा कि आप जानते हैं, भूख, इसका जो मेन इस्तेमाल है वो गैस, भूख बढ़ाना, हाजमा बढ़ाना, चटपटे स्वाद के साथ ये काम करता है। और इसको जो लेना है वो आधी चम्मच चूर्ण जो है आपको पानी के साथ या छाछ, जिसको मट्ठा बोला जाता है, छाछ जो होती है उसके साथ लेना है। और ये मेनली एक एंटासिड का काम करता है। एंटासिड कर के कारण इसमें क्या होता है, जो एंटासिड होते हैं वो ऐसे केमिकल्स या मेडिसिन्स होते हैं जो मतलब ये एज ए एंटासिड काम करता है, एंटासिड नहीं होता, एज ए एंटासिड काम करता है। तो वो क्या होता है, एसिड्स को क्या है न्यूट्रलाइज करते हैं, और जिससे न्यूट्रलाइज होंगे तो उससे क्या होगा, जो एसिड के इफेक्ट होंगे शरीर पे वो कम होंगे और गैस से रिलीफ दिलाएंगे। गैस से रिलीफ मिलेगी तो भूख लगेगी, पाचन अच्छे से काम करेगा, पाचन दुरुस्त हो जाएगा। तो ये मेनली भूख जगाने में, हाजमा बढ़ाने में और चटपटे स्वाद के लिए ये इस्तेमाल किया जाता है। और इसके जो बेसिक इस्तेमाल हैं वो अब उसके बारे में थोड़ी नज़र डालते हैं। तो पेट में दर्द होना, पेट में गैस बनना, सीने में जलन होना, बदहजमी होना, खट्टी डकारें आना और सिर भारी होना, गैस के कारण सिर जो भारी हो जाता है, बॉडी के ओवरऑल एसिड लेवल को कम करने के कारण गैस को बाहर निकालता है, पेट की एसिडिटी को ठीक करता है, बॉडी के अंदर से गैस और एसिडिटी को बाहर निकालने के कारण पाचन को दुरुस्त करता है, अपच की शिकायत को बाहर करता है, ओवरऑल जितनी भी गैस होती है उसको बाहर निकालता है और भूख को बढ़ाता है। तो ये इसके कुछ बेसिक यूज़ थे। हार्ट बर्न में इसका बहुत अच्छा रिजल्ट है, जिसको बोला जाता है सीने की जलन या गले में जलन रहना, और अपच, पेट दर्द में बहुत अच्छा रिजल्ट है। तो यदि आपको अपनी भूख बढ़ानी है, गैस की समस्या से निदान पाना है और ओवरऑल जो शरीर के एसिड का लेवल है उसको कम करना है, न्यूट्रलाइज करना है, तो ये lavanbhaskar churna का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। मेनली जो आयुर्वेदिक चिकित्सक होते हैं वो इसको आधी चम्मच पानी के साथ या छाछ के साथ पीने की सलाह देते हैं। इसके कोई ऐसे साइड इफ़ेक्ट देखे नहीं गए, रेयर साइड इफ़ेक्ट हैं, तो बाकी कोई इसका साइड इफ़ेक्ट ऐसा ख़ास नहीं है। तो ये आयुर्वेदिक है, आप इसको ले सकते हैं। साथियों, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें और अपने कीमती सुझाव कमेंट बॉक्स में जाके ज़रूर दें, जिससे हम और अच्छी वीडियो का निर्माण आपके लिए कर सकें। धन्यवाद।